BJP सांसद दीपक प्रकाश ने राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि झारखंड आज तुष्टिकरण का शिकार हो चुका है। santhalpargana के पांच जिलों में वहां हिंदू अल्पसंख्यक हो चुके हैं, आदिवासी की जनसंख्या घट रही है और वहां पर बांग्लादेशी घुसपैठी आर्थिक संसाधनों को अपने कब्जे में ले रहे हैं।
झारखंड आज तुष्टीकरण की का शिकार हो चुका है। बांग्लादेशी घुसपैठी जिस ढंग से santhalpargana के पांच जिले पाकुड़, जामताड़ा, साहेबगंज, दुमका और गोड्डा, ऐसे पांच जो जिले हैं, जो पांच जिलों का मैंने नाम बताया है, उसमें कई ऐसे मंडल प्रखंड है, उन प्रखंडों में हिंदू अल्पसंख्यक हो चुका है, आदिवासी की जनसंख्या घट रही है और वहां पर बांग्लादेशी घुसपैठी वहां के आर्थिक संसाधनों को अपने कब्जे में करने के साथ-साथ हमारी आदिवासी बहनों के साथ उनकी जमीन को लूटने का काम किया।
झारखंड में विधानसभा चुनाव को देखते हुए BJP बांग्लादेशी घुसपैठिए का मुद्दा फिर से उठा रही है। BJP के बांग्लादेशी घुसपैठ के आरोप पर Congress महासचिव राकेश सिन्हा ने कहा कि BJP ने जो रिपोर्ट निर्वाचन आयोग को सौंपी है उसकी कितनी सत्यता है इसकी जांच होनी चाहिए। BJP सिर्फ राज्य की जनता को गुमराह करने का काम कर रही है। राज्य की जनता सब समझ चुकी है। इस तरह की बात करके BJP को कोई फायदा नहीं होने वाला।
भारतीय जनता पार्टी के पास अब इस राज्य में कोई मुद्दा बचा नहीं। सरना धर्म कोड इस राज्य का सबसे प्रमुख मुद्दा बन गया था लोकसभा के चुनावों में, और सरना धर्म कोड मुद्दा ना बने, सरना धर्म कोड से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए, महंगाई से लोगों का ध्यान भटकाने के लिए फिर से एक बार भारतीय जनता पार्टी हिंदू और मुस्लिम की राजनीति, आदिवासी और मुसलमान की राजनीति पे उतर आई है। क्योंकि लोकसभा के चुनावों में जिस प्रकार के परिणाम आए, उनका अहंकार हारा, हर जगह हिंदू और हिंदुत्व से उनको सबक मिला। देखिए।